आज के इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ लॉर्ड कॉर्नवालिस का इतिहास। इससे पहले मैंने आपको पढ़ाया था वॉरेन हेस्टिंग्स के बारे में। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो सबसे पहले जाइए उस वीडियो को देखिए और वो वीडियो आपको इस वीडियो के अंत में मिल जाएगा या फिर उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, क्योंकि उस वीडियो में मैंने बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्यों पर चर्चा की थी जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण थे। जो लोग अपने नोट्स बनाना चाहते हैं उनके लिए डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट की लिंक दी गई है, तो वहां से जाके वो लोग अपने नोट्स बना सकते हैं। तो आइए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और पढ़ते हैं लॉर्ड कॉर्नवालिस का इतिहास। तो वीडियो की शुरुआत यहाँ से करेंगे, लॉर्ड कॉर्नवालिस का इतिहास। 1785 में वॉरेन हेस्टिंग्स के इंग्लैंड चले जाने के बाद मैकफरसन को अस्थायी गवर्नर जनरल बनाया गया था। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि अस्थायी गवर्नर जनरल बनाया गया था किसको? मैकफरसन को। मैकफरसन के बाद 1786 में लॉर्ड कॉर्नवालिस को गवर्नर जनरल नियुक्त किया गया था। तो कब किया गया था? 1786 में किया गया था। 1786 में ही ब्रिटिश पार्लियामेंट ने एक एक्ट पारित करके गवर्नर जनरल का पद और सेनापति का पद एक ही कर दिया था। ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। और इसी एक्ट के तहत गवर्नर जनरल को विशेष अधिकार दे दिया गया था कि विशेष परिस्थितियों में वह काउंसिल के बहुमत की उपेक्षा भी कर सकता है। अब यहाँ पे बात करते हैं कॉर्नवालिस के द्वारा किए गए व्यापार संबंधी सुधारों पर। भारतीय जुलाहों तथा अन्य कारीगरों की सहायता के लिए यह नियम बना दिया गया था कि वे उतना ही माल कंपनी को देने के लिए बाध्य होंगे जितने माल की उनको पेशगी दी गई है, और शेष माल वे दूसरे को बेच सकते हैं। पहले क्या होता था कि उनको पेशगी दी जाती थी और वो शेष जो माल होता था वो किसी और को वो नहीं बेच पाते थे। हालांकि इसकी चर्चा मैंने अपने पिछले वाले वीडियो में की है जिसमें मैंने ददनी प्रथा के बारे में आपको पढ़ाया था, तो वो वीडियो आप देख लीजिए, उसमें मैंने डिटेल से जानकारी दी है। बोर्ड ऑफ ट्रेड के सदस्यों की संख्या 10 से घटा के 5 कर दी गई थी और उसको कलकत्ता काउंसिल के नियंत्रण में कर दिया गया था। अब बात करते हैं कॉर्नवालिस के द्वारा किए गए न्याय संबंधी सुधारों पर। निजामत अदालत को मुर्शिदाबाद से हटा के कलकत्ता में स्थापित किया गया था और इसमें गवर्नर जनरल की काउंसिल के सदस्य, प्रांत का मुख्य काजी और दो मुफ्ती होते थे। जिले की फौजदारी अदालतों को तोड़कर उनके स्थान पर 4 प्रांतीय अदालतों की स्थापना की गई थी, जिनमें से 3 बंगाल में थी और एक बिहार में थी। जिलों में दीवानी अदालतों की स्थापना की गई थी और अदालतों की अपीलें सुनने के लिए मुर्शिदाबाद, कलकत्ता, पटना तथा ढाका में प्रांतीय अदालतों की स्थापना की गई थी।
सत्रह सौ तिरानवे में सब कानूनों का संग्रह करके एक कोड का निर्माण किया गया था, जिसे इतिहास में कॉर्नवालिस कोड के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ। सत्रह सौ तिरानवे में लॉर्ड कॉर्नवालिस ने क्या किया था कि सब कानूनों को इकट्ठा करके एक कोड का निर्माण किया था और उसी कोड को कॉर्नवालिस कोड के नाम से जाना जाता है इतिहास में। और इस कोड में पुलिस, न्याय, राजस्व तथा व्यापार संबंधी विषयों के कानून थे। अब बात करते हैं कॉर्नवालिस के द्वारा किए गए शासन संबंधी सुधारों पर। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने योग्यता के आधार पर व्यक्तियों की नियुक्ति के नियम बनाए थे। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने कंपनी के नौकरों का वेतन भी बढ़ा दिया था, लेकिन उनको यह आदेश भी दिया था कि वह अपना निजी व्यापार न करें और न ही रिश्वत ग्रहण करें। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने कर्मचारियों के सेवानिवृत्त होने पर उनके पेंशन की व्यवस्था करने का भी प्रावधान किया था। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने पुलिस विभाग की ओर भी ध्यान दिया था और जमींदारों के हाथों से पुलिस का कार्य छीन लिया था। क्यों छीन लिया था? क्योंकि जमींदार अपनी व्यक्तिगत दुश्मनी निकालने के लिए पुलिस का प्रयोग ज्यादातर करते थे। इसीलिए लॉर्ड कॉर्नवालिस ने जो पुलिस का कार्य था वो जमींदारों के हाथों से छीन लिया था। बंगाल प्रांत के जिलाधीशों को यह आदेश दिया गया था कि वे अपने जिले में प्रत्येक 32 किलोमीटर की दूरी पर एक थाना स्थापित करें, जहां एक दरोगा और 15-20 पुलिसमैन रखे जाएंगे। भारत में नागरिक सेवा का जनक लॉर्ड कॉर्नवालिस को ही माना जाता है। ये एक बहुत ही अच्छा प्रश्न है। नागरिक सेवा का जनक भारत में किसको माना जाता है? लॉर्ड कॉर्नवालिस को माना जाता है। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने भारतीयों को उच्च पदों पर नियुक्त करना बंद कर दिया था, क्योंकि वह उन्हें बेईमान समझता था और सरकारी नौकरियों में दायित्वपूर्ण पदों पर अंग्रेजों तथा अन्य यूरोपियनों को ही नियुक्त करना शुरू कर दिया था। यहाँ पे कहने का मतलब है कि लॉर्ड कॉर्नवालिस ने क्या किया था कि जो उच्च पद होते थे उन पर भारतीय व्यक्तियों को नियुक्त करना बंद कर दिया था, क्योंकि वो ऐसा मानता था लॉर्ड कॉर्नवालिस के भारतीय लोग बेईमान होते हैं और अच्छे से काम नहीं करते हैं। इसीलिए उसने क्या किया था कि कलेक्टर से ऊंचे जो पद हैं उन पर भारतीयों को नियुक्त करना ही बंद कर दिया था। और कलेक्टर से ऊंचे पदों पर किसको नियुक्त किया जाता था? अंग्रेजों को या फिर जो अन्य यूरोपियन होते थे उनको नियुक्त किया जाता था। अब बात करते हैं लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा किए गए भूमि संबंधी सुधारों पर। कॉर्नवालिस चाहते थे कि भूमि का स्वामित्व जमींदारों के हाथों में होना चाहिए और साथ ही यह स्थायी भी हो।
सत्रह सौ तिरानवे में भूमि स्थायी रूप से जमींदारों को दे दी गई थी तथा लगान की दर निश्चित करने की ज़िम्मेदारी भी जमींदारों को ही दे दी गई थी। ये लाइन आपको यहाँ पे बहुत ही अच्छे से समझनी है। तो सत्रह सौ तिरानवे में लॉर्ड कॉर्नवालिस ने क्या किया था कि भूमि स्थायी रूप से किसको दे दी थी? जमींदारों को दे दी थी, और लगान की जो दर है वो निश्चित करने की ज़िम्मेदारी भी उन्हीं के पास थी। इसी व्यवस्था को इस्तमरारी बंदोबस्त या स्थायी बंदोबस्त भी कहा जाता है। इस व्यवस्था से कॉर्नवालिस को कई लाभ हुए। इस व्यवस्था से कृषि में बड़ी उन्नति हुई और भूमि पर जमींदारों का स्थायी रूप से अधिकार हो जाने के कारण बंजर भूमि को भी कृषि के योग्य बनाने का प्रयास किया गया। इस व्यवस्था से बंगाल प्रांत भारत का सबसे धनी प्रांत हो गया था। इसी व्यवस्था ने बंगाल में एक ऐसे स्थायी जमींदार वर्ग पैदा कर दिए जो सरकार के स्वामी भक्त सिद्ध हुए। उनसे अंग्रेज़ों को भारत में अपना साम्राज्य मज़बूत करने में बड़ा सहयोग मिला। अब बात करते हैं स्थायी बंदोबस्त के दोषों पर। कृषक वर्ग का शोषण। भूमि का स्वामित्व जमींदारों के हाथों में जाने से वे उत्तरोत्तर धनी होते चले गए, किंतु किसानों की स्थिति पहले से भी अधिक खराब हो गई थी, क्योंकि इस संबंध में कोई नियम नहीं थे। जमींदारों का विलासी हो जाना। इस बंदोबस्त का एक यह भी दोष था कि जिन जमींदारों की आय अधिक हो गई थी वे विलासी जीवन व्यतीत करने लगे थे और बड़े-बड़े शहरों नगरों में रहने लगे थे। उन्होंने भूमि को ठेके पर उठाना शुरू कर दिया था। अकाल के समय भी लगान में छूट न मिलना। यदि कभी अकाल पड़ा या अन्य किसी कारण से पैदावार में कमी हुई तो लगान में किसी भी प्रकार की छूट नहीं दी जाती थी जमींदारों के द्वारा। हालाँकि स्थायी बंदोबस्त के बारे में इतिहासकारों ने अपने अपने विचार प्रस्तुत किए हैं। कुछ इतिहासकारों ने इसे अच्छा बताया तो कुछ इतिहासकारों ने इसे खराब बताया। हालाँकि अच्छा किसके लिए था? अंग्रेजों के लिए था और जमींदारों के लिए था। लेकिन जो किसान होते थे, मजदूर होते थे, उनके लिए ये बहुत बुरा था, क्योंकि स्थायी बंदोबस्त के तहत जमींदारों को विशेष अधिकार प्रदान किए गए थे। भूमि का मालिक उन्हें बना दिया गया था। दर जो होती थी उसे निश्चित करने की ज़िम्मेदारी भी उन्हीं को दे दी थी। तो इसीलिए जमींदारों ने बहुत शोषण किया था मजदूर और किसानों का। अब बात करते हैं सत्रह सौ तिरानवे के चार्टर एक्ट पर। इंग्लैंड की सरकार ने सत्रह सौ तिरानवे में एक चार्टर एक्ट पारित किया, जिसके द्वारा कंपनी को भारत से व्यापार के लिए 20 वर्षों तक का चार्टर दे दिया गया था। बोर्ड ऑफ कंट्रोल के दो सदस्यों की नियुक्ति प्रिवी काउंसिल के बाहर से की गई थी।
और इसी एक्ट के तहत भारतीय कोष से वेतन देने की व्यवस्था भी की गई थी। इस एक्ट के द्वारा मद्रास तथा बंबई की सरकारों पर गवर्नर जनरल का नियंत्रण और अधिक बढ़ गया था। 5 अक्टूबर 1805 को गाजीपुर में लॉर्ड कॉर्नवालिस की मृत्यु हो गई थी। लॉर्ड कॉर्नवालिस का मकबरा गाजीपुर उत्तर प्रदेश में ही है। आप जो सामने देख रहे हैं ये है लॉर्ड कॉर्नवालिस का मकबरा। ये कहाँ है? गाजीपुर में है। लॉर्ड कॉर्नवालिस का पहला कार्यकाल 1786 से 1793 के मध्य में था। देखिए, ये पहला कार्यकाल था और दूसरे कार्यकाल में वो ज़्यादा कुछ कर नहीं पाए थे और 5 अक्टूबर 1805 को गाजीपुर में उनकी मृत्यु हो गई थी। तो ये तो था लॉर्ड कॉर्नवालिस का इतिहास। इसमें मैंने केवल उन्हीं तथ्यों को शामिल किया था जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण थे। और जो लोग अपने नोट्स बनाना चाहते हैं उनके लिए डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट की लिंक दी गई है, तो वो लोग वहां से जाके अपने नोट्स बना सकते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।